My dear students, English speaking के लिए हमें देखिए एक स्ट्रेटेजी अपनानी पड़ती है कि रटने से कुछ नहीं होगा, जितना भी रटेंगे अलग अलग सेंटेंसेस वो आपको बाद में भूल आएगा। तो you just don't have to cram sentences, you should assume a strategy that you have to make sentences on your own. आपको खुद सेंटेंस बनाना चाहिए। अगर आप खुद सेंटेंस बनाने में माहिर हो जाते हैं तो आप English आसानी से अपने मुताबिक बोल सकते हैं। ठीक है, ये बहुत बड़ा राज है। तो हम चलते हैं क्लास नोट्स के ज़रिए वापस आपको English सिखाने के लिए, जो ऑफलाइन क्लासेस में बच्चों को प्रैक्टिस कराई जाती है, उसका नोट्स आपके सामने बहुत ही वैल्यूएबल आपके लिए है, जल्दी से मिलता नहीं है, है ना। तो ये नोट्स बच्चों ने दिया है, हम उनका thanks बोलते हैं। और आगे चल करके अब आपको हम सिखाने जा रहे हैं कि सेंटेंसेस, सिंपल सेंटेंसेस जो हम आसानी से बोल सकते हैं, है ना, वो हम कैसे सीखें, क्योंकि सिंपल सेंटेंसेस के ज़रिए ही आप English कॉन्फिडेंटली बोल सकते हैं, उसमें कोई हिचक आपको नहीं होगी, क्योंकि वो आपके अपने सेंटेंसेस अपने अकॉर्डिंग आप बनाए हैं सिचुएशन के मुताबिक। तो देखिए यहाँ पर कुछ ऐसे डेली रूटीन वाले सेंटेंसेस हमारे हैं जो हम अक्सर अलग अलग सिचुएशन पर बोलते हैं। तो पहला सेंटेंस हमारा है वो हमेशा जाता है। ये तो आपको अच्छी तरह से पता ही है कि कोई काम अगर हमेशा किया जाता है, अक्सर उसका हम आदत में अगर शुमार कर लेते हैं, रूटीन में शामिल हो जाता है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट में अक्सर बोला जाता है। तो वो हमेशा जाता है, ही ऑलवेज गो, वो हमेशा जाता है। अब वो कभी नहीं जाता है, मतलब वो जाता ही नहीं है, है ना। तो कभी नहीं जाता है, या अगर मॉडिफिकेशन के ज़रिए बोला जाएगा कि वह जाता ही नहीं है, तो वह कभी नहीं जाता है, है ना। तो वह कभी नहीं जाता है, तो ये होगा he never goes, he never goes. यानी ही के साथ में अगर नेवर शब्द आता है, ऑलवेज आता है, तो हमें उसमें डज नहीं लगाना, ध्यान देना, ये गलती मत करना। हमेशा ऐसा नहीं होगा कि ही ऑलवेज, वो हमेशा जाता है तो ही ऑलवेज गोज होना चाहिए, और आप क्या लिखेंगे, ही डज ऑलवेज गोज या ही डज नॉट, ऐसा नहीं करेंगे, है ना। नहीं जाता है तो ठीक है, अगर कभी नहीं जाता या हमेशा, तो कभी नहीं और हमेशा दोनों में हम लोग सीधा, ठीक है, वर्ब, बेस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या एस यूज कर देते हैं। वो हमेशा जाता है, ही ऑलवेज गोज। वो कभी नहीं जाता है, ही नेवर गोज। वो बहुत कम जाता है, बहुत कम जाने का मतलब होता है फिर वही बात ही, वो कभी कभी जाता है, है ना, बहुत कम जाता है। तो बहुत कम के लिए हम लोग सेल्डम यूज करते हैं, जो कि प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही यूज होता है। ही सेल्डम गोज, वो बहुत कम जाता है, seldom S E L D O में ना, वो बहुत कम जाता है। ही सेल्डम गोज या ही रेयरली गोज, है ना, he rarely goes, he seldom goes, he goes off and on भी कर सकते हैं, कभी कभी के लिए होता ना, ऑफ एंड ऑन जो फ्रेज होता है कि वो कभी कभी जाता है, आगे लिखा ना, वो कभी कभी जाता है, तो he goes off and on, off and on. वह बहुत मुश्किल से ही जाता है, वो बहुत मुश्किल से ही जाता है, मतलब कि ही Goes rarely, he goes rarely या he rarely goes there. कहीं कुछ अगर आता है, स्थान वगैरह का जिक्र आता है तो ही रेयरली गोज देयर हो जाएगा, है ना, या ही सेल्डम गोज देयर, वो वहाँ बहुत कम ही जाता है। अच्छा, वह प्रायः जाता है, वो प्रायः जाता है तो he usually goes, he usually goes या ही ऑफन गोज, दोनों ही यहाँ पर यूज हो सकता है। प्रायः जाता है यानी अक्सर जाता रहता है। वह कभी भी नहीं जाता है, वो कभी भी नहीं जाता। मैंने इसके पहले ही बताया था पिछले वीडियो में कि कभी नहीं जाता है तो ही नेवर गोज, वो कभी भी नहीं जाता है तो ही नेवर एवर गोज, ऐसा होगा। वो हर वक्त जाता है, मतलब हर वक्त जाता रहता है, वो हर वक्त जाता ही रहता है। तो हर वक्त के लिए बहुत ही सिंपल वे में हम बोलते हैं ऑल द टाइम्स। ध्यान रखना, ऑल के बाद में दा का यूज करेंगे, ऑल द टाइम या बोथ द टाइम. जैसे बोथ द, बोथ, बोथ अगर लगाएंगे तो बोथ के बाद में हम लोग दा का यूज करते हैं। बोथ द ब्रदर्स, है ना, दोनों ही भाई, बोथ द गर्ल्स, दोनों ही लड़कियां, तो बोथ के बाद दा और ऑल के बाद में दा का यूज करते हैं। वो हर वक्त जाता है, he goes all the time, he goes all the time. तो ऑल द टाइम पहले करके करेंगे तो ज़्यादा इंप्रेसिव होगा। All the time he goes, वो हर वक्त जाता है। All the time he goes, हर वक्त तुम बोलते रहते हो। All the time you keep murmuring या कीप विस्पर्सिंग, बड़बड़ाते रहते हो, बोलते रहते हो। तो ऑल द टाइम लगाएंगे हर वक्त के लिए। वो हर वक्त जाता है, ही ऑल द टाइम गोज। फिर आगे है, वो नहीं खाता है, वो नहीं खाता है, ही डज नॉट ईट। मैं नहीं हंसता हूँ, आई डू नॉट लाफ, है ना। अगर किसी पर हंसना होगा तो लाफ के साथ एट लगा करके वो वस्तु या उस व्यक्ति को आप जिक्र कर सकते हैं, लिख सकते हैं। I do not laugh at you, मैं तुम पर नहीं हंसता हूँ। I do not laugh at this joke, मैं इस जोक पर नहीं हंसता हूँ। इस तरह से बना सकते हैं। वे नहीं बोलते हैं, वे नहीं बोलते हैं, इसका मतलब है कि वे लोग, यानी उसमें संख्या जो है प्लूरल नंबर की दिख रही है। वे नहीं बोलते हैं, they do not speak out या दे डू नॉट स्पीक, इतना ही बोल देंगे, है ना। वे नहीं बोलते हैं के लिए दे डू नॉट से मत लगाना ना, दे डू नॉट से, वो इसका मतलब हो जाएगा वो नहीं कहते हैं। और टेल जो होगा, टेल भी नहीं लगाएंगे कहने के लिए, केवल सिंपली स्पीक का यूज हम करेंगे। टेल मीन्स होता है डिटेल में कोई चीज़ बहुत ही डेप्थ में जाकर के लंबा चौड़ा बोलना, तो उसमें टेल हम लगाते हैं। क्योंकि देखिए अभी झूठ बोलने में क्या होता है, टेल अलाई होता है ना, तो झूठ बोलेंगे तो भी लंबा चौड़ा उसमें झूठ बोलना पड़ता है, तो इसलिए टेल लगता है। कहानी सुनाने में भी टेल का यूज करते हैं, तो कहानी जो है विस्तार में डिस्क्रिप्टिव वे में सुनाई जाती है, इसलिए वहाँ पर टेल का यूज करते हैं। यहाँ पर क्या है, वो नहीं बोलते हैं, तो जब केवल बोलने की बात आए ना तो ही आ, कोई भी मतलब आपका जो नंबर होता है सब्जेक्ट का लगा करके स्पीक बोलेंगे। तो दे यहाँ होगा, वो नहीं बोलता, दे डू नॉट स्पीक। वह सोता नहीं है, वह सोता नहीं है तो he doesn't, he doesn't sleep. Doesn't बोलेंगे ज़्यादा ईजी होगा। डज नॉट में, डू नॉट में थोड़ा सा क्या होता है ना, वो बहुत फिर हिचक कर आ जाता है। फ्लुएंसी के लिए आप लोग कॉन्ट्रैक्शन का यूज़ किया कीजिए। वह सोता नहीं है, ही डजेंट स्लीप। वो गाती नहीं है, वो गाती नहीं है तो ही डजेंट सिंग। वो आती नहीं है तो ही डजेंट कम। राधा नाचती नहीं है, राधा डजेंट हम्म? राधा डजेंट डांस, है ना, डांस या डांस दोनों चलेगा। राधा कभी नहीं नाचती है, यानी नाचती ही नहीं, बिल्कुल नहीं नाचती है, कभी नहीं नाचती है। तो देखिए कभी नहीं नाचती के लिए नेवर यूज करेंगे। अगर आप चाहें तो एट ऑल का भी यूज कर सकते हैं फ्रेज का अंत में कि Radha doesn't dance at all, Radha doesn't dance at all, मतलब सेंस के लिहाज से बोल रहा हूँ मैं, रट, रटने के लिहाज से नहीं बोल रहा हूँ कि राधा कभी नहीं नाचती है तो राधा नेवर डांस, है ना, राधा नेवर डांसेस, राधा कभी नहीं नाचती है, राधा नेवर डांसेस। और इसी को अगर आपको घुमाकर बोलना हो थोड़ा सा मॉडिफिकेशन के जरिए, मतलब सेम मीनिंग आएगा लेकिन सेंटेंस आपको बनाना खुद से आना चाहिए। कई तरह से सेंटेंस घुमाकर बोलना सीखो ताकि आपको अगर दूसरा व्यक्ति घुमाकर बोल दे उस सेंटेंस को मॉडिफिकेशन के जरिए अलग तरीके से बोल दे तो आप समझ सको। और खुद भी कोई सेंटेंस अगर आप बोलना चाहें तो अटके नहीं, दूसरे तरीके से बोल दो उसी बात को, उसी बात को सिंपल दूसरे वे से सिंपली कह दीजिए। तो ये आपको ध्यान देना चाहिए। राधा कभी नहीं नाचती है, राधा नेवर डांसेज, या राधा, राधा हाँ Radha does not dance at all, ये भी हो जाएगा दोनों मतलब। वह मुझे गीत नहीं सुनाता, वो मुझे गीत नहीं सुनाता। अब गीत सुनाने के लिए क्या होगा ध्यान दीजिए, है ना। तो गीत सुनाना मतलब गीत को गाना ही होता है, कंफ्यूज नहीं करना है अपने आप को, है ना, कंफ्यूजन नहीं रखनी है। वो मुझे गीत नहीं सुनाता तो ही he doesn't sing a song for me, ऐसा करके आपको बोलना पड़ेगा। वो मेरे लिए गीत नहीं सुनाता, मतलब ये होगा वो मुझे गीत नहीं सुनाता तो इसका मतलब वो मेरे लिए गीत गाता नहीं है। ये सेंस लेकर के English के सेंटेंस बनाने पड़ेंगे, आपको रटना नहीं है। वो मुझे गीत नहीं सुनाता, he doesn't sing a song for me, ऐसा होगा। लेकिन मैं एक गीत गाता हूँ, but I sing a song, ये हो गया। और तुम क्या करते हो, और तुम क्या करते हो, तो देखिए आपको जब ऐसा पूछना हो किसी से कि मैं ये काम करता हूँ और आप बताओ आप क्या करते हो, तो केवल इतना बोलना है क्वेश्चन के लिए कि व्हाट अबाउट यू. जैसे मैं गीत गाता हूँ, फिर से देखते हैं, वह मुझे गीत नहीं सुनाता तो क्या होगा, he doesn't sing a song for me, लेकिन मैं एक गीत गाता हूँ, but I sing a song. अब आगे क्या है, और तुम क्या कह करते हो, मतलब कि अपने बारे में तो बताया कि मैं गीत गाता हूँ, लेकिन तुम क्या करते हो, तो उसमें तुम्हें कुछ नहीं करना है, केवल इतने करना है एंड व्हाट अबाउट यू या हाउ अबाउट यू, बस इतना हो गया कि मैं एक गीत गाता हूँ और तुम क्या करते हो, तो I sing a song and what about you या हाउ अबाउट यू, इसका मतलब आप अपने बारे में बताओ कि आप क्या करते हो। तो इस तरह से पूरा सेंटेंस बनाने की जरूरत नहीं है कि और तुम क्या करते हो कि and what do you do, ठीक है, आपको इतने करना है, what about you, how about you, इस तरह सेंटेंस बन जाता है। आगे देखेंगे, मेरी मम्मी रोज सुबह नहाती है, मेरी मम्मी रोज सुबह नहाती है, है ना। अगर इसी में भी देखो बोलना हो कि मेरी मम्मी रोज सुबह नहाती है और तुम्हारी मम्मी क्या करती है, तो केवल इतना बोलना है कि my mom takes a bath in the morning and what about you या हाउ अबाउट यू. अगला सेंटेंस, मैं तड़के, यहाँ तड़ और के में महिमा ने थोड़ा सा अलग लिखा है, इसको एक में मिलाकर समझेंगे। मैं तड़के सुबह उठ जाता हूँ, मैं तड़के सुबह उठ जाता हूँ, यानी तड़के उठता हूँ, अर्ली, है ना, बहुत जल्दी। तो I get up है ना, तड़के सुबह, I get up early, early in the morning, I get up, तड़के उठ जाने का मतलब बिस्तर से उठ जाना है ना, तो I get up early in the morning, आप ये भी कर सकते हैं। और मॉडर्न में बहुत ही अच्छा और सबसे अच्छा वर्ड यूज किया जाता है very. I get up very in the morning, very माने एकदम बिल्कुल अलल सुबह जिसे बोलते हैं ना, वेरी, है ना। तो I get up early in the morning करिए या अर्ली की जगह पर वेरी कर दीजिएगा। I get up early in the morning या I get up very in the morning, है ना, very morning, I get up very morning, very in the morning नहीं, ठीक है, वेरी इन द मॉर्निंग नहीं करना, वेरी मॉर्निंग करना है। I get up very morning ऐसा करना है। अर्ली इन द मॉर्निंग बोलेंगे और वेरी मॉर्निंग बोलेंगे, इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैं बिल्कुल सुबह आ जाता, है ना, अगर मुझे मालूम होता बिल्कुल सुबह आ जाता, या आप कहते हैं कि मैं स्कूल बिल्कुल सुबह आ जाता हूँ, तो क्या होगा, I comes school, I comes school very morning, ऐसा होगा। चलिए अगला सेंटेंस लेते हैं। तुम रोज स्कूल नहीं आते हो, तुम रोज स्कूल नहीं आते हो, तो you, you don't come school daily, you don't come school daily. मैं कभी भी बाजार जाता हूँ, मैं कभी भी बाजार चला जाता हूँ, है ना, मैं कभी, अच्छा कभी कभी बाजार जाता हूँ, मैं कभी कभी बाजार जाता हूँ, कभी कभी मतलब हमेशा बाजार नहीं जाता हूँ, है ना, तो मैं कभी कभी बाजार जाता हूँ, तो I go to the market off and on, I go to the market off and on हो जाएगा, O double F, off and on, off and on माने कभी कभी। मैं कुछ नहीं जानता मतलब मुझे कुछ भी नहीं मालूम। मैंने बोला नहीं कि हिंदी में कई सेंटेंस को घुमा करके हम बोलते हैं, लेकिन English में एक ही सेंटेंस बनेगा, ठीक है। चाहे आप समझो सेंस में कि मैं कुछ नहीं जानता यानी मुझे कुछ नहीं पता या मुझे कुछ नहीं मालूम, तो इसके तीन सेंटेंस बन गए, मैं कुछ नहीं जानता, मुझे कुछ नहीं मालूम, मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन इसमें एक ही सेंटेंस बनेगा English का, क्या बनेगा, आई डोंट नो एनीथिंग, मैं कुछ नहीं जानता, आई डोंट नो एनीथिंग, ठीक है, आई डोंट नो एनीथिंग। और दूसरा तरीका, दूसरा क्या होगा, आई नो नथिंग, ठीक है, दो तरीके से बोल सकते हैं इसको, आई डोंट नो एनीथिंग या आई नो नथिंग। वह कुछ नहीं खाती है, वो कुछ नहीं खाती है मतलब कुछ भी नहीं खाती है, तो शी डजंट ईट एनीथिंग या शी ईट्स नथिंग, दो तरीका हो गया। और तीसरा अगर सेंस में लगाएं तो she eats nothing at all, she eats nothing at all मतलब कुछ भी नहीं खाती, बिल्कुल नहीं खाती यानी, है ना, she eats nothing at all. वह सब कुछ खाती है, वो सब कुछ खाती है, तो क्या होगा, she eats everything, she eats everything, है ना, शी ईट्स एवरीथिंग या she eats all the things, सारी चीज़ें। राज हमेशा झूठ नहीं बोलता है, तो क्या होगा, राज, राज नेवर टेल्स, है ना, राज नेवर टेल्स अ लाई।
हमेशा झूठ नहीं बोलता है। इस अगला, सबिता देर रात का खाना खाती है। अब देर रात का खाना का मतलब ये होता है ना कि आपको ये नहीं समझना है कि Sabita takes her food late at night, Sabita takes her food late at night, ये नहीं, लेट एट नाइट नहीं। एक्चुअली होता क्या है ना कि कुछ वर्ड ही जो है ना पूरे सेंटेंस को कवर अप कर लेते हैं। जैसे देर रात के खाने को हम लोग सपर बोलते हैं ना, सपर, तो सबिता टेक्स हर सपर, बस हो गया, Sabita takes her supper, Sabita देर रात का खाना खाती है, ठीक है, यानी बहुत ही लेट नाइट खाना खाती है। इसके बाद हाँ देखिए, सबिता देर रात देर से रात में खाना खाती है। इसके पहले दोनों सेंटेंस में जरा डिफरेंस देख लीजिएगा। सबिता देर रात का खाना खाती है, यानी Sabita takes her supper. Supper का मतलब होता है कि डिनर के बाद जो आठ बजे के बाद हम खाना खाते हैं ना, उसको हम लोग बोलते हैं देर रात का खाना। तो सबिता देर रात का खाना खाती है, जैसे डिनर है, लंच है, वैसे देर रात के खाने को हम लोग सपर बोलते हैं। तो सबिता देर रात का खाना खाती है, सबिता टेक्स हर सपर। और यही बात अगर बोला जाए कि सबिता देर रात में खाना खाती है, यानी सबिता देर से रात में खाना खाती है, तो सबिता देर से रात में खाना खाती है, तब सपर बोलने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको वैसे ही बोलेंगे, Sabita takes her food late at night. पापा ऑफिस देर से जाते हैं, पापा ऑफिस देर से जाते हैं, Papa goes to his office late, Papa goes to his office late हो जाएगा। वे प्रतिदिन समय से खाते हैं, वे प्रतिदिन समय से खाते हैं। अब आपको ध्यान देना है कि अगर समय से खाते हैं मतलब एकदम एग्जैक्ट टाइम पर खाते हैं। मान लो कोई अगर रात में खाना खाता है आठ बजे, तो ये होगा कि ही टेक्स हिज फूड, है ना, ऑन टाइम, मतलब एकदम राइट टाइम पर खाना खाता है ना, तो ऑन टाइम। और समय पर खाने का मतलब हुआ कि समय से थोड़ा पहले ही, दस पंद्रह मिनट पहले ही अगर आप खाना खा लेते हैं तो भी यही होगा कि समय से खाना खाते हैं, तो इन टाइम हो जाएगा। जैसे आठ बजे आपको कहीं पहुंचना है, अगर आप एग्जैक्टली आठ बजे पहुंच गए तो ऑन टाइम बोलिएगा, और आठ बजे के पहले पहुंच गए तो इन टाइम बोलना चाहिए। तो वे प्रतिदिन समय से खाते हैं, दे ईट, है ना, दे ईट ऑन टाइम, अगर एकदम सही टाइम पर खाते हैं तो they eat on time, they eat daily on time, ऐसा होगा, they eat daily on time, पहले डेली होगा, इसके बाद तब ऑन टाइम लगाइएगा, ठीक है। They eat daily on time या they eat daily in time, दोनों ही चलेगा। तो इस तरह से आपको बहुत ही संभल करके बढ़िया कायदे से इसकी प्रैक्टिस करनी है। ये ऑफलाइन का हमारे पास नोट्स है जो बच्चों को हम लोग करवाते हैं। मुझे अच्छी तरह से पता है कि शायद आपको ये काफ़ी काम आएगा, तो आप इसे प्रैक्टिस करें और बहुत सारे सेंटेंस ऐसे देख करके बनाएं। और फिर अगले, अगले नोट्स के लिए आप कल के लिए वेट कीजिए। लगातार मैं एक से एक सेंटेंसेस लेकर आऊँगा जिससे बेसिक सेंटेंसेस बनाने में बहुत ही आसानी होती है। Thank you so much for watching this video guys.